नमस्कार, TPV News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अखिल जांगीर। अमेरिकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी ताइवान यात्रा पर है, जहां उनके पहुंचने पर उनका जबरदस्त स्वागत किया गया। वहीं अपने भाषण के दौरान अमेरिकी स्पीकर पेलोसी ने कहा कि दुनिया में लोकतंत्र और निरंकुशता के बीच संघर्ष है। जैसा कि चीन समर्थन हासिल करने के लिए अपनी सॉफ्ट पावर का उपयोग करता है, हमें ताइवान के बारे में उसकी तकनीकी प्रगति के बारे में बात करनी होगी और लोगों को ताइवान के अधिक लोकतांत्रिक बनने का साहस दिखाना होगा। पेलोसी के पहुंचते ही चीन आग बबूला हो गया और ताइवान पर कई प्रतिबंध लगा दिए। इतना ही नहीं, चीन ने ताइवान की सीमा के नजदीक युद्धाभ्यास भी शुरू कर दिया है। इसमें उसके अत्याधुनिक जे ट्वेंटी विमान भी शामिल है। खबर यह भी है कि चीन के 21 लड़ाकू विमान ताइवान की सीमा में घुस गए हैं। चीन ने भी ताइवान और अमेरिका को इसका अंजाम भुगतने की धमकी दी है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि आखिर दोनों देशों के बीच टकराव की वजह क्या है। चीन वन चाइना पॉलिसी के रास्ते पर चल रहा है। इसी के तहत वह ताइवान को अपने देश का हिस्सा मानता है। दूसरी तरफ ताइवान खुद को संप्रभु राष्ट्र मानता है। तिहत्तर साल से दोनों देशों के बीच इसी बात को लेकर टकराव चल रहा है। दोनों देशों के बीच सिर्फ 100 मील की दूरी है। ताइवान दक्षिण पूर्वी चीन के तट से काफी करीब है। ऐसे में टकराव की खबरें लगातार सामने आती रहती हैं। ताइवान की समुद्री सीमा में भी चीन लगातार घुसपैठ करता रहता है। चीन नहीं चाहता है कि ताइवान के मुद्दे पर किसी भी तरह का विदेशी दखल हो। इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV News. नमस्कार।